सब्सक्राइब कीजिए डेली ट्रेंडिंग न्यूज चानल को और बेल के बटन को दबाईए और आने वाले इंटेस्टिंग न्यूज के मज़े पाईए इंटरनेट पे 50 अ 100 रुपे के नोटों के बैन होने की लगातार मेसेज वाइरल हो रहे हैं इस मेसेज ये मताबिक बुद्वार रात 12 बजे तक 50-100 रुपे के पुरानी नोट बंद हो गए हैं ट्वीटर और फेस्बुक जैसे सोशल साइट फ्लाटफॉन पर ये ट्रेंड कर रहा है पर सच्चाई कुछ औरी है क्या है मेसेज में आईए जानते हैं वाइरल मेसेज में सभी लोगों को सूचित किया जा रहा है कि इन नोटों को 21 अक्टूबर 2017 से पहले बैंक में जमा करना होगा क्योंकि तब इनका उप्योग लीगल टेंडर की तोर पर नहीं किया जाएगा मेसेज में कहा जा रहा है कि ये एलान भारते रिजर्व बैंक की तरफ से किया जा रहा है वाइरल मेसेज में ये भी दावा किया जा रहा है कि भारते रिजर्व बैंक 50 और 100 रुपे के नए नोट ला रहा है इसकी वज़े से ही वैब 50 और 100 रुपे के पुराने नोट बैंक कर रहा है मैसेज में लोगों को 500 और 1000 रुपे के पुराने नोट बंध होने की आद भी दिलाई गई और उन्हें जल्दी जल्दी 50 और 100 रुपे के पुराने नोट बैंक में जमा करने की हिदायत दी गई है क्या है सच्चाई? ये मेसेज कहां से आया और कैसे वाइरल हुआ इसके बारे में कोई पुक्ता जानकारी नहीं है पर इतना तो तैह है कि इस संबंद में RBI ने कुछ नहीं गहा है देश के केंद्रे बैंक की और से इस बारे में कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है RBI की वेबसाइट पर इस मेसेज की परताल करने पर सामने आया कि इस तरह का कोई भी नोटिफिकेशन सेंट्रल बैंक की तरफ से जारी नहीं किया गया है ऐसे में सच ये ही है कि 50 और 100 रुपे के पुराने नोट बंध नहीं हो रहे है Daily Trending News की Report Subscribe करें हमारा चैनल ऐसे ही latest और interesting news के लिए